मुखमंत्री नितीश कुमार जी ने बारवार कहते रहा कि कई मंचों पर कि मामूली परिक्षा ली जाएगे जो ऑनलाइन परिक्षा सिक्षकों की होगी और बीपेसी पैटर्न पर जो टी आरी ओन टी आर टी आर सरकार से पहले मांग करता हूं कि सरकार निती में सुधार युखमंत्री समरार्च चौध्रीक से एक बारता हुई थी जब विपक्ष में थे तो उनके द्वारा पुद्रीफ कुमार पपु द्वारा मांग किया गया था कि जब भी सरकार में पाटी आती है तो हमें भूल जाती है और विपक्ष में रहती है तो नियोजी सिक्षकों को याद रखती है तो इसी आधार पर सिक्षक संग अब कमर कर चु बंकोतिया है तो, आपको पहली देर करना पड़ेगा दिखाना पड़ेगा, अभी तक आपने शिक्षकों की जो भीश्वास होई है सत्ता मेरा कर उसको पहले आपको भड़पाई करना पड़ेगा और सिक्षबलर ही रहे हैं हम आगरा करेंगे बहुत संचुत सव्दों में क्योंकि बहुत पीरा हम लोगों को आप लोगों से भी है सतरह साल में इस्तितियां आप लगों ने प्रिदा किया है जब सरकार में रहे हैं तो किस्तिस तरह की बातें हम लोगों को सुने के मिला आप लगों के दुवारा यानी सत्ता में रहने के बादिगे quiet ढरेदे दूनाये fret लेक्यों कि मुझे दर्द पल्मलहन लग रहा है लेकिन होड़ा जंताओं में जो हमारा सिक्षक समाज है उसमें संसे हैं और सिख्षक वह सब लोग बना प्राडम कर देते हैं इसलिए हम आगरह करेंगे कि परिष्टिती बिहार में जो बर्तमान पंचैती राजुनगर निकाय के सिक्षकों के साथ है इसमें कोई संद्धे नहीं है जो बर्तमान सरकार ने प्राडम करेंगे कि आपको सिक्षकों की लाडाई को अपने राजनितिक दल की और से और विपक्ष के तोर पर मजभूती से लड़ के दिखाना पड़े गा तो इस वीडियो में आप सभी ने देखा कि कैसे बीजे पी जब विपक्ष में थी तो परदेश अद्याक्स परदी कुमार पपू दोरा मांग किया गया था बिसी सिक्षक नियमावली को हटाने को ले करता अब आपको बता दे कि बीजेपी सरकार में उपमुक मंत्री बन चुके हैं समराज चोधरी और निश्चित रूप से नियोजी सिक्षकों के लिए यह अच्छा पल होगा और बिसी सिक् जात बिडियो में इतना ही बिडियो मलास तक बने राने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद